आज मैं आप सभी को WhatsApp की एक ऐसी अपडेट लाया हूं जिसे जानकर आप सभी दीवाने हो जाओगे और कहोगे कि यार काश ये अपडेट पहले आती। तो जी हाँ दोस्तों, वो कौन सी अपडेट है और कहाँ से आप इसे चालू कर सकते हैं, सब कुछ मैं बताऊंगा आप सभी को इसी वीडियो के अंदर। तो आप इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और घंटी को ऑन करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, नहीं तो ऐसी अपडेट आप सभी को बिल्कुल भी नहीं मिल पाएगी। सो नमस्कार दोस्तों, मैं Rajaram Prasad और आप देख रहे हैं Sikhe All in Hindi. आज आप सभी को जिस अपडेट के बारे में बताने वाला हूं, उस अपडेट के बारे में जानकर मुझे कितनी खुशी हो रही है आप सभी अंदाज़ा नहीं लगा सकते हो। जी हाँ दोस्तों, अब आप WhatsApp पे कितना भी चैटिंग करो, कितना भी बात करो, आपका जो पुराना चैट होगा वो खुद ब खुद गायब होते जाएगा, होते जाएगा, होते जाएगा और किसी को आपके बारे में जरा सा भी भनक नहीं लगेगा कि आप किससे गुटरगू कर रहे हैं। तो अगर आप इस अपडेट के बारे में जानना चाहते हैं और इस सेटिंग का मज़ा लेना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। दोस्तों सबसे पहले हम thanks करना चाहेंगे MobileTrans को, जिन्होंने इस वीडियो को स्पॉन्सर किया है। और आप सभी को मैं बता दूं, आप किसी का भी WhatsApp चैट अपने Phone में लाकर पढ़ना चाहते हो तो आप ट्राई कर सकते हो Wondershare का MobileTrans सॉफ्टवेयर। इस सॉफ्टवेयर की मदद से आप Android के जितने भी WhatsApp चैट हैं उन्हें iPhone में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और अभी एक नया अपडेट आ चुका है Wondershare का MobileTrans 1.5 में कि अब आप लाइन एप्लीकेशन का भी डाटा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और अभी चल रहा है Black Friday 2020 और Cyber Monday में आप 35% ऑफ पा सकते हैं इस सॉफ्टवेयर के ऊपर। तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर दिया हुआ है, जाइए चेकआउट कीजिए और दूसरे का चैट अपने Phone में पढ़ने के लिए फुल वीडियो का भी लिंक नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, तो जाइए उस वीडियो को देख लीजिए, तभी तो ये चीज़ पूरा हो पाएगा। तो दोस्तों हम बात कर रहे थे डिसअपेयरिंग मैसेज के बारे में। तो इस सेटिंग को ऑन करने के लिए आप सभी को जिसके WhatsApp चैट के अंदर आपको इस सेटिंग को ऑन करना है उसके चैट के ऊपर क्लिक कीजिए और यहाँ पे उसके प्रोफाइल के ऊपर क्लिक कीजिए, आई बटन के ऊपर क्लिक कीजिए और अब आप यहाँ पे एक नया ऑप्शन देख पा रहे होंगे, डिसअपेयरिंग मैसेज। इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आप सभी को साफ-साफ मैसेज लिखा हुआ आ चुका होगा कि आप पिछले सात दिनों के जितने भी नए मैसेजेस हैं वो खुद ब खुद इस सेटिंग को ऑन करने के बाद डिलीट होते जाएंगे। अगर किसी ने मीडिया को अपने Phone के अंदर सेव कर लिया होगा तो उसे डिलीट नहीं किया जा सकता है। और अगर कोई आपके मैसेजेस को इस चैट से किसी और चैट में भेज दिया होगा तो वो भी डिलीट नहीं हो सकता है। तो अगर आप इसके टर्म्स एंड कंडीशन अच्छे से समझ चुके होंगे तो इसे ऑन करके एंजॉय ले सकते हैं। इससे आपके जितने भी पिछले सात दिनों के नए मैसेजेस होंगे वो ऑटोमेटिक डिलीट होते जाएंगे। तो अगर आप सभी को कुछ बातें सीक्रेट का सीक्रेट ही रखना है तो इस सेटिंग का इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगर आपका चैट इंपॉर्टेंट है तो इसे हमेशा के लिए बंद ही रखिएगा। दोस्तों, जब आप इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो जब आप होम पेज में आएंगे, यहाँ पे आप सभी को जिसका आप ऑन किए रहे होंगे तो उसके चैट के डीपी पे आपको एक डिसअपेयरिंग का आइकन दिखेगा। चैट के अंदर जाएंगे तो वहाँ पे भी आइकन दिखेगा। इसे टर्न ऑफ कर देंगे तो आपका ये जो फंक्शन है वो काम करना बंद कर देगा। तो दोस्तों, अगर आप सभी को अपना कुछ बातें सीक्रेट, सीक्रेट का सीक्रेट ही रहने देना चाहते हैं तो इस सेटिंग का एंजॉय कर सकते हैं। अगर आपका कुछ इंपॉर्टेंट चैट्स है तो वहाँ पे इस सेटिंग को टर्न ऑफ ही रखिएगा, नहीं तो आप सभी का चैट डिलीट हो जाएगा और उसे लाना वापस बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो दोस्तों, अगर आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी तो ज़रूर से इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और घंटी को ऑन कर दीजिएगा, तभी तो आप सभी को इन फ्यूचर ऐसी वीडियोज मिलती रहेगी।